नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका kundli tv के शो पंडित जी कहीं में, जिसमें हम आपको वास्तु एस्ट्रोन्यूमरोलॉजी से जुड़ी बेहद रोचक जानकारी देते हैं। तो चलिए सबसे पहले मुलाकात करते हैं आचार्य kamalnandlal जी का। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, सावन मास के दौरान पिछले एपिसोड्स में हमने पंडित जी से हर तरह की पूजा का, भगवान शंकर और पार्वती की पूजा का विशेष पूजन हमने पूछा है कि किस तरीके से की जाती है, और पंडित जी ने बहुत स्पष्टता से हमें ये बताया है कि किस तरीके से पूजा की जाती है।
जी।
तो यहाँ पर नंदी जी को भूल जाना हमारे लिए असंभव है। तो हम पंडित जी से ये जानकारी लेते हैं कि जो नंदी की पूजा है वो स्पेशल तौर पर की जाती है सावन मास में, क्यों की जाती है, क्यों महत्व है उनकी पूजा का, पंडित जी से जानते हैं।
जी। देखिए, सबसे पहले बात तो नंदी जो हैं वो हमेशा भगवान शंकर के साथ रहते हैं।
जी।
वो तब भी थे जब सती ने दाह कर लिया था और भगवान शंकर विरह भाव में तपस्या में चले गए थे। वो तब भी हैं जब 107 जन्म और लिए थे सती ने और हर बार में बिछड़ा हुआ था।
जी।
वो तब भी हैं जब पार्वती उनके साथ में है। तो नंदी और भगवान शंकर को पृथक करना असंभव है और नंदी के बगैर शिवलिंग की उपासना साकार रूप में की ही नहीं जा सकती है।
जी।
नंदी मूलतः शिव प्रतीकों में से और शिव परिवार का प्रभिन्न मुख्य अंग है और नंदी स्वयं भगवान शंकर के अवतार माने गए हैं।
जी।
अवतारों में से भगवान, हालांकि वो रुद्र अवतार नहीं है, लेकिन भगवान शंकर के अभिष्ट अवतारों में से एक हैं, खास अवतारों में से एक नंदी हैं। और नंदी क्या है? नंदी है ताकत, नंदी है गण भगवान शंकर के। और आपने देखा होगा नंदी जिस प्रकार बैठते हैं, नंदी पौरुष का प्रतीक है, मेल, आ, मेल पावर का प्रतीक है। और आपने देखा नहीं होगा आदमी को क्या हम ताना देते हैं, यार बिल्कुल बैल जैसा है तुम, खट्टा कट्टा, तो वो ताकत का प्रतीक है और उन्हें वृषभ कहा जाता है।
जी।
और भगवान को क्या कहा जाता है? वृषभ ध्वजा, यानी कि वृषभ जिसकी ध्वजा पे है, जिनके साइड में बैठा हुआ है, वही भगवान शंकर हैं।
जी। जी।
और मूलतः वृषभ जो है वो भगवान शंकर का प्रतीक है।
तो पंडित जी, सावन मास के दौरान स्पेशली बोला, लोग देखते हैं और ज्योतिष लोग भी बोलते हैं कि नंदी को हरा चारा खिलाना चाहिए।
बिल्कुल।
और आपने किसी एपिसोड में ये भी बताया था कि उनको आटे की पिन्नी खिलाती थी माँ गौरी।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी, तो उसके बारे में हमारे व्यूअर्स के लिए बताइए।
देखिए, सबसे बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या कि नंदी जो है वो मूलतः भगवान शंकर की परछाई है।
वो रात को भगवान शंकर अगर विश्राम भी कर रहे हैं तो नंदी उनके बाहर बैठे रहते थे कक्ष के।
जी।
और भगवान शंकर का और नंदी का साथ अभिन्न है। हम इमेजिनेशन ही नहीं कर सकते महादेव बिना नंदी के, क्योंकि वो मूव ही नहीं करते। सबसे संपूर्णता से यह है कि सावन का महीना नंदी के लिए बहुत शुभ महीना कहा जाता है। वृषभ शुक्र के प्रतीक हैं और शुक्र को अनुग्रहित करने के लिए, शुक्र को ठीक करने के लिए हम गाय को हरा चारा भी खिलाते हैं। इसी प्रकार शुक्र को बलवान बनाने के लिए वृषभ को यानी कि नंदी को हरा चारा खिलाया जाता है, पाला खिलाई जाती है और रजका खिलाया जाता है। सात ब सात के अंदर बहुत विशिष्ट ये है कि उनको मीठी आटे की पिन्नी खिलाई जाए। पिन्नी मतलब जब आटे को भून करके उसके अंदर शक्कर मिला करके उसको दरदरा करके जब उसके गोले बनाए जाते हैं, उसे ही पिन्नी कही गई है और उसमें ड्राई फ्रूट्स भी डलते हैं।
जी।
वो सर्वाधिक पसंद है। और आजकल भी आपने देखा होगा लोग आटे की लोई गाय को खिलाते हैं, यानी कि कच्चा आटा जो होता है उसको गूंद के गाय को खिलाया जाता है। आटे का और शुक्र का बहुत गहरा संबंध है। वृषभ जो है, नंदी जो है, वो शुक्राणुओं के प्रतीक हैं। आप कभी शिवालय में जाकर के नंदी को पीछे की तरफ से देखिएगा तो मैं जो कह रहा हूं उसको शायद समझाना यहाँ संभव नहीं है, लेकिन आप जब देखेंगे उन्हें तो आपको ये सहजता से बात समझ आ जाएगी कि किस प्रकार से वो मेल पार्ट को संबोधित करते हैं। और मूलतः नंदी जो हैं वो शुक्र का ही प्रतीक हैं। और शुक्र क्या है? वैभव है। शुक्र क्या है? रस है। शुक्र क्या है? पौरुषता है। शुक्र क्या है? आनंद है। बैल जो है वो शुक्र को संबोधित करता है, शुक्राणुओं को संबोधित करता है, पौरुष की शक्ति को संबोधित करता है, प्रजनन शक्ति को संबोधित करता है। और यही वो महीना है कि शुक्र हमारी सभी अभिष्ट इच्छाओं को पूरी करता है।
जी।
आटे का कनेक्शन और रोटी का कनेक्शन शुक्र के साथ है। आपने कई एस्ट्रोलॉजर्स को उपाय देते हुए सुनाता सुना होगा कि गाय को रोटी खिलाएं, और हम अमूमन पहली रोटी गाय को खिलाते हैं।
जी।
गाय का ही हस्बैंड बैल होता है। तो जिस प्रकार हमारे लिए माता है उतने ही इंपॉर्टेंट हमारे लिए पिता भी है।
जी।
और वृषभ हमारे लिए हमारा बीज है। गाय अगर हमें दूध देती है, हमें संचित करती है, तो उसी शुक्राणु से हमारी उत्पत्ति हुई है। तो वृषभ जो है वो शुक्र का प्रतीक है, भगवान शंकर का शुक्राणु।
जी। तो पंडित जी, ये भी देखा जाता है कि जो नंदी बैल हैं उनके गले में एक घंटी बजी होती है, बंधी होती है, तो उसका क्या महत्व है, उसका क्या रीजन है?
जी बिल्कुल। देखिए, आपने कभी ये कहावत सुनी है, बिल्ली के गले में घंटी बांध देना?
जी।
सुनी है ना?
जी।
मतलब बिल्ली को अपना बना लेना।
जब महिलाएं अपने पति के गले में हार डालती हैं तो उसका मतलब क्या होता है? ये कि एक महिला ने एक पुरुष को अपना पति स्वीकार कर लिया। किसी के गले में पहनाने का मतलब होता है कमिटमेंट, कि आपने उसे अपने तरफ सानिध्य में ले लिया। इसी प्रकार से नंदी को यानी कि शुक्राणुओं को, मेल पोर्शन को महिलाएं यूजुअली घंटी डाल देती हैं ताकि उनका पति उन्हीं का ही रहे।
जी।
उसका सबसे अच्छा और सबसे बेटर एग्जाम्पल है कि हमारा पुरुष जो है वो हमारे साथ वफादार रहे, हमारा ही रहे और हमारे लिए ही कार्य करता रहे।
जी पंडित जी, मैंने ऐसे देखा है कि सावन मास में जो लोग हैं वो नंदी के कान में कुछ कहते हैं, कहते हैं कि ऐसे करने से हमारी विश पूरी होती है।
बिल्कुल।
तो क्या रीज़न है इसके पीछे, ये प्रथा कहाँ से शुरू हुई?
देखिए क्या है, मैंने जैसे आपको बताया कि भगवान शंकर और नंदी पृथक नहीं किए जा सकते।
जी।
लिंग का प्रतिनिधित्व शंकर है और शुक्राणुओं का प्रतिनिधित्व जो है वो नंदी है, और ये एक दूसरे से पृथक नहीं होते। अगर भगवान शंकर से कोई वरदान चाहिए होता है तो लोग नंदी के कान में कह देते हैं अपनी विश।
तो पंडित जी, जैसे विश की बात चल रही है तो कौन-कौन सी विश है जो पूरी हो सकती है जो हम नंदी के कान में कहें?
देखिए, कोई भी निजी जीवन से संबंधित परेशानी होती है, जैसे अगर किसी का तलाक होने वाला है या किसी के पर्सनल संबंध है वो अगर ठीक नहीं चल रहे हैं तो ये चीज़ें ठीक हो सकती हैं। अगर कोई आर्थिक संकटों से पीड़ित है जिसका काम नहीं चल रहा है तो वो भी चीज़ बिल्कुल सक्रिय हो सकती है, बशर्ता उसके लिए एक विशिष्ट उपाय किया जाए और वास्तु संबंधित कुछ उपाय किए जाए।
जी। तो पंडित जी, पिछले एपिसोड्स में आपने हमें बताया था पारद शिवलिंग के बारे में, क्योंकि सावन के महीने में अगर पारद शिवलिंग की घर में रखकर पूजा की जाए तो वो हमें लाभ उतना ही लाभ देती है जितना शिवालय का मंदिर देता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी। तो पंडित जी, मेरा सवाल ये है कि जैसे हम नंदी की बात चल रही है, नंदी बैल की बात चल रही है, तो पारद शिवलिंग अगर घर पे रखते हैं तो उसके साथ बैल को रखना, नंदी बैल को रखना आवश्यक है, ज़रूरी है?
देखिए, ज़रूरी नहीं है क्योंकि पारस अपने आप में कंप्लीट है, लेकिन पारद का वृषभ, पारद के नंदी, उसका सबसे बड़ा महत्व है।
जी।
देखिए, बिजनेस वुमेन्स के लिए और बिजनेस पर्सन्स के लिए ये सबसे बेहतर रहता है कि वो पारद का नंदी अपने दुकान में रखें। आपने जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं उनका साइन बुल होता है, जितने भी स्टॉक मार्केट्स होते हैं सबका साइन बुल होता है, जितनी भी लग्जरी सबसे वर्ल्ड की गाड़ियां हैं उन सबका साइन बुल है।
जी।
उसका सबसे बड़ा कारण है बुल ना ही सिर्फ शक्ति का प्रतीक है, बुल सफलता का प्रतीक है। कहीं भी कितनी भी बड़ी लड़ाई हो जाए, शेर भी एक बार बैल से हार जाता है, एक बात तो ये आपने देखी होगी कि बैल जितनी ताकत किसी में नहीं है, क्योंकि बैल एक तो बहुत ज़्यादा मेहनती होता है, जिसे हम कोल्हू का बैल कहते हैं, और बैल अपने आप में सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव होता है, उसमें काम उत्तेजना बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए आकर्षण बैल से आता है।
जी।
तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, बैल सर्वाधिक शुभता का प्रतीक है और इसी कारण अगर उसे दक्षिण दिशा में रख दिया जाए अपने शॉप के, अपने फैक्ट्री के या अपने घर के, तो बहुत बेहतर परफॉर्मेंस आते हैं।
तो पंडित जी, सावन मास के दौरान किस तरीके से हम नंदी जी की पूजा कर सकते हैं कि उनको प्रसन्न किया जा सके?
देखिए, सावन मास के दौरान जब कभी भी आप शिवालय जा रहे हैं तो सफ़ेद वस्त्र पहन के जाएं और जो पूजा आप शिवलिंग पे कर रहे हैं वैसी की वैसी पूजा आप भगवान नंदी की भी करें, क्योंकि मैंने कहा नंदी और शिव पृथक नहीं किए जा सकते। साथ में साथ के अंदर देखिए, नंदी पर, नंदी के जो सींग हैं जो विद्यमान होते हैं उन पर आप सफ़ेद फूल चढ़ाएं। नंदी को थोड़ा सा इत्र ज़रूर लगाएं और आटे से उनकी पूजा करें, आटे से बने हुए पिन्नी से, तो निश्चित रूप से आपको सफलता ज़रूर प्राप्त होगी। साथ ब साथ में कुछ विशिष्ट उपाय बता रहा हूं। अगर आपकी आर्थिक कमाई आपको बढ़ानी है तो नंदी को पालक का गुच्छा प्रस्तुत करके किसी भी गाय को खिला दीजिए, उससे आपकी इनकमिंग रिसोर्सेज ज़्यादा बढ़ेंगी। अगर जीवन में सुख नहीं है, शांति नहीं है, तो इस समय पे हरी घास लेकर के नंदी को दिखा करके आप किसी भी जानवरों में बांट दें, जैसे बैलों में ही बांटें, तो निश्चित रूप से आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप पॉलिटिशियन हैं और आप जीत चाहते हैं तो नंदी को गुड़ का भोग लगाकर आप किसी भी बैल को खिला दीजिए, निश्चित रूप से लाभान्वित होंगे।
जी।
सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, अगर आपके वैवाहिक जीवन में, दाम्पत्य जीवन में कुछ ऐसी समस्या शारीरिक कारणों से आ रही है और आप वीक महसूस करते हैं पुरुष, तो नंदी पर आप दही चढ़ाएं और उस दही का प्रयोग नियमित रूप से आप करते रहें। रोज़ दही चढ़ाएं और रोज़ दही को पुनः शाम के समय में बॉडी पर मलकर, पूरी बॉडी पर मलकर स्नान जरूर करें।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।